Hi all, candidate key और Super Key के बारे में जानने से पहले आप Primary key क्या होता है उसके बारे में ज़रूर जानिएगा। और ये Primary key का जो वीडियो है मैंने डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया है, आप ज़रूर देखिएगा। तो आप अगर इस table को ध्यान से देखें तो यहाँ पे हमारे कुछ कॉलम्स है, जैसे कि employee ID, employee name, salary, city, country, contact number, email है। तो आप किसको Primary key चूज करेंगे? आप चूज करेंगे एम्प्लॉय आईडी को एज अ Primary key, क्योंकि एम्प्लॉय आईडी जो है वो यूनिक रहता है, उसमें कोई डुप्लीकेट वैल्यूज नहीं होते। हर एक एम्प्लॉय के लिए एक यूनिक एम्प्लॉय आईडी होता है और यहाँ पे कोई भी नल वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं होता है, क्योंकि हम इसे Primary key डिक्लेयर करते हैं। तो अब ये Candidate Key क्या होता है? तो अगर आप इस table को देखें तो कॉलम्स में आप देख सकते हैं कि एम्प्लॉय आईडी में जो है यूनिक वैल्यूज एंटर हुए हैं, कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है। आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट नंबर में भी यूनिक वैल्यूज एंटर हुए हैं, कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है। एम्प्लॉय में भी कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है, यूनिक वैल्यूज एंटर हुए हैं। तो हम क्या करेंगे, Candidate Key को उन कॉलम्स को ही चूज करेंगे, उन्हीं एट्रीब्यूट्स को चूज करेंगे जिसमें कि कोई डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है, ओनली यूनिकनेस मेंटेन करते हैं। तो Candidate Key क्या करता है, सिर्फ यूनिक एट्रीब्यूट्स को ही चूज करता है। तो set of minimal attributes attributes that maintains uniqueness. जो एट्रीब्यूट्स यूनिकनेस मेंटेन करते हो उनको ही हम Candidate Key डिक्लेयर करेंगे, उनको ही Candidate Key चूज करेंगे। तो यहाँ पे employee name, salary, city, country जो है उनको हम Candidate Key चूज नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई भी यूनिक वैल्यू नहीं होता है, सब, अ, यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यूज होते ही हैं, इसीलिए employ name, salary, city, country को चूज नहीं किया जाता है एज अ Candidate Key. तो चलिए जानते हैं ये Super Key क्या होता है। तो Super Key क्या बोलता है कि स-, आ, वो भी एट्रीब्यूट्स जो हैं वो हमेशा यूनिकनेस मेंटेन करते हो, उनको ही चूज करो विद अ कॉम्बिनेशन ऑफ जो एट्रीब्यूट्स यूनिकनेस ना मेंटेन करते हो। मतलब कि Super Key को हम डिक्लेयर करेंगे या फिर डिफाइन करेंगे एज यूनिक एट्रीब्यूट्स, मतलब कि कॉलम्स plus non unique columns. तो कॉम्बिनेशन ऑफ यूनिक कॉलम्स और attributes plus non unique attributes. तो हम यूनिक एट्रीब्यूट्स और नॉन यूनिक एट्रीब्यूट्स को कंबाइन करके Super Key बनाते हैं। तो Super Key हमारा यहाँ पे क्या हो सकता है, combination of employee ID, employee. तो एम्प्लॉय आईडी और एम्प्लॉय नेम का कॉम्बिनेशन एक Super Key बन सकता है। यहाँ पे अगर आप देखें contact number, employee name, salary एक Super Key बन सकता है। Contact number, salary, employ name super key बन सकता है। ईमेल यहाँ पे और country, city, salary, employ name super key बन सकता है। तो ऐसे कॉम्बिनेशंस ऑफ Super Key बन सकता है। तो ऐसे कॉम्बिनेशंस ऑफ Super Key क्या-क्या हो सकते हैं इस table से आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। Thank you.